Hey guys, this is Abhilash और आज मैं रिव्यू करूंगा OMG 2 movie का, जो कि अभी रिसेंटली नेटफ्लिक्स पर रिलीज हुई है। मूवी का रन टाइम है 2 आवर्स एंड 35 मिनट्स और मूवी का जॉनरा है social commentary and court room drama. तो कहानी है कांति शरण मुदगल की, जो कि भगवान शिव के डिवोटी हैं और सडनली एक दिन उन्हें उनके बच्चे के स्कूल से बुलावा आता है और उनके बच्चे को स्कूल से निकाल दिया जाता है क्योंकि वो स्कूल में कुछ ऑब्सीन करता हुआ पाया गया था। तो इस चीज के खिलाफ आवाज उठाने के लिए कांति शरण मुदगल पहुंच जाते हैं कोर्ट। तो अब आगे ये केस में कौन जीतता है कौन हारता है, यही सब इस मूवी में दिखाया गया है। बट इस मूवी के साथ आपकी क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए उसके बारे में आज हम बात करेंगे इस वीडियो में। सबसे पहले डायरेक्शन, स्टोरी राइटिंग और स्क्रीन प्ले किया है अमित राय ने and he did a commendable job. ये एग्जैक्टली वही मुद्दा है जो कि आज हमारी सोसाइटी में उठना जरूरी है, जिसके बारे में बात होनी भी चाहिए। Sexual abuse, masturbation, penis, vagina, good touch, bad touch, etcetera etcetera, ये सारे वो वर्ड्स हैं जिनका एग्जैक्ट मीनिंग आज के टीनेजर्स को पता होना चाहिए। और इस कहानी से बहुत अच्छा डिबेट किया गया है कि सेक्स एजुकेशन क्यों इंपॉर्टेंट है, उसके साथ साथ सेक्स एजुकेशन क्यों हमारे इंडिया में नहीं पढ़ाया जाता और ये सब्जेक्ट आज की तारीख में कैसे पढ़ाया जाना चाहिए वो भी इस मूवी में एक्सप्लेन किया है। इसके बाद देसी पेरेंट्स और मॉडर्न बच्चे के रिश्ते के बारे में भी इस मूवी ने एक्सटेंडेड वे में बात की है और सब कुछ सीरियस नहीं है। There was fun and emotional moments, but उसके साथ साथ आपको अपनी मेंटल एक्सरसाइज भी करनी होगी ताकि आप लोग ये मुद्दा अच्छे से समझ पाओ। क्योंकि एक सीन पर मैं खुद मेंटली ब्लॉक हो गया था जब कांति शरण कोर्ट में एक्सप्लेन कर रहा था कि सेक्स एजुकेशन कैसे पढ़ाया जाना चाहिए। वो 10 मिनट का सीन मैंने 3 बार देखा और फिर मुझे समझ आया कि ये जो कॉन्सेप्ट है ये थोड़ा मुश्किल है सोसाइटी के लिए एक्सेप्ट करना, बट कहीं से तो शुरुआत करनी होगी ना। और आज भले ही 100 में से 2 पेरेंट्स ही एग्री करेंगे सेक्स एजुकेशन को लेके, but there will be a time जब सोसाइटी को सच में इस चीज की नीड होगी। और मैं सच बताऊं तो देखो, इंटरनेट का एक्सेस इस देश की रूट्स तक जा चुका है, बट लिटरेसी रेट उतना सिग्निफिकेंटली नहीं बढ़ रहा है और उसमें भी पॉर्न का एक्सेस सबके पास है। और मैं ये सब मन से नहीं कह रहा हूं, आप एक बार अपने आप को भी देख लो और फिर इंटरनेट पे जाके स्टैट्स उठाकर भी देख लो। तो ये मूवी इस बारे में भी बात करती है कि आज से 2000 साल पहले हम कहाँ थे, आज से 200 साल पहले हम कहाँ थे और फिर आज 2023 में हम कहाँ हैं। So hats off to Amit Rai जिन्होंने इतना सेंसिटिव टॉपिक को इतने सही तरीके से पेश किया। और मुझे नहीं लगा यार कि इस मूवी के लिए जितनी भी हेट थी वो कहीं से भी किसी भी एंगल से जस्टिफाइड है। अब थोड़ी सी नजर परफॉर्मेंसेस पर डाल लेते हैं। सबसे पहले pankaj tripathi एज कांति शरण मुदगल, इन्होंने बहुत ही उम्दा परफॉर्मेंस दी है और मुझे ये देखकर अच्छा भी लगा कि इनको लीड रोल सब दिए जा रहे हैं। प्लस इनके कैरेक्टर का डेवलपमेंट भी बहुत अच्छे तरीके से होते हुए दिखाई देता है। फिर आते हैं Akshay Kumar as Lord Shiva's messenger. वो अपने रोल में बहुत ही फिट बैठते हैं और फिर वो चेहरे पर वो भाव, वो तेज और एक स्पिरिचुअल प्रेजेंस जो होती है वहां पर akshay kumar स्टैंड आउट करते हैं अपने रोल में। yami gautam का रोल एज एडवोकेट कामिनी अच्छा है, ये अपनी प्रेजेंस फील करवाती है, बट एंड के 10 मिनट में इनका रोल थोड़ा सा डम डाउन किया गया है just for the sake of screen play. बाकी ये अपने रोल को पूरे तरीके से जस्टिफाई करती हैं। इनके बाद गीता अग्रवाल, जिन्होंने इंदुमती का रोल प्ले किया है, जो कि होती है कांति शरण की वाइफ।
इनका रोल बहुत ही एंडेयरिंग था और इनके कैरेक्टर में मोस्ट ऑफ the time आपको कंफ्यूजन दिखाई देगा कि अभी क्या चल रहा है, आगे क्या होगा, फिर कैसे होगा, तो उस तरीके से इनके एक्सप्रेशन स्पॉट ऑन थे। फिर इनके बाद पवन मल्होत्रा एज जस्टिस पुरुषोत्तम, इन्होंने अपने कैरेक्टर में पूरी तरीके से जान डाली है और इस काम में वो सक्सेसफुल भी रहते हैं और मेजरली ये सीरियस रोल्स के लिए जाने जाते हैं, बट इसमें इनका रोल थोड़ा सा फनी और थोड़ा सा सीरियस का मिक्सचर था। और फाइनली आरुष वर्मा एज विवेक मुदगल, जो कि बेटे हैं कांति शरण मुदगल के, ये भी अपनी प्रेजेंस फील करवाते हैं इंटेंसिटी के साथ और मेरी साइड से इनको all the very best for his future projects. इसके बाद अमलेंदु चौधरी की cinematography was overall okay, but मुझे लगा कि थोड़ा सा विजुअल अपील की कमी थी, बट इस चीज को इजीली इग्नोर किया जा सकता है क्योंकि बाकी के जो टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं इस मूवी के वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, जैसे कि साउंड डिजाइन। तो इस मूवी का साउंड डिजाइन किया है मंगेश और प्रणय ने, जिन्होंने बहुत कैची म्यूजिक बीट्स बनाई है गानों में और सीन्स के बीच में जब भी इमोशनल सीन्स आते हैं तो इनका म्यूजिक काफी अच्छा था। इस मूवी को ए रेटेड रखा गया है, बट मेरे हिसाब से ये मूवी सभी लोगों के लिए फिट बैठती है क्योंकि it's not like every day कि आपको इतने स्ट्रॉन्ग मैसेज के साथ कोई मूवी देखने को मिले जो कि इतनी थॉट प्रोवोकिंग हो। और एक बात का तो इतिहास भी गवाह है कि किसी भी मूवी का सीक्वल ज्यादातर अच्छा नहीं निकलता, but this movie is an exception for that क्योंकि ये मूवी आपको पहले वाली से ज्यादा इंटेंसिटी के साथ हिट करती है। एंड फाइनली इस मूवी को मैंने नाइन रेट किया है आईएमडीबी पर और मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखकर बताना कि आपको ये मूवी कैसी लगी या फिर आपके क्या थॉट्स हैं इस मूवी को देखने के बाद। और आज के वीडियो में बस इतना ही। ये रिव्यू अगर आपको हेल्पफुल और लॉजिकल लगा तो please don't forget like and subscribe. मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक ध्यान रखो अपना, be awesome and bye bye.